नमस्कार। आज विश्व परिवार दिवस की आप सभी को बहुत बहुत बधाई। तो चलिए एक जानकारी लेते हैं, एक छोटा सा संक्षिप्त विवरण लेते हैं विश्व परिवार दिवस का। किसी भी समाज का केंद्र परिवार ही होता है। परिवार ही हर उम्र के लोगों को सुकून पहुंचाता है। यह पंद्रह मई को मनाया जाता है। इसका उद्देश्य समूचे संसार में लोगों के बीच परिवार की अहमियत बताने के लिए हर साल पंद्रह मई को अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस मनाया जाता है। शुरुआत इसकी हुई थी संयुक्त राष्ट्र अमेरिका ने 1994 को अंतर्राष्ट्रीय परिवार वर्ष घोषित किया था। 1995 से यह सिलसिला जारी है। विश्व परिवार दिवस, जिसे अंग्रेजी में कहते हैं international day of families, 15 मई को मनाया जाता है। प्राणी जगत में परिवार सबसे छोटी इकाई है। फिर इस समाज में भी परिवार सबसे छोटी इकाई है। यह सामाजिक संगठन की मौलिक इकाई है। परिवार के अभाव में मानव समाज के संचालन की कल्पना भी दुष्कर है। प्रत्येक व्यक्ति किसी न किसी परिवार का सदस्य रहा है या फिर है। उससे अलग होकर उसके अस्तित्व को सोचा नहीं जा सकता। हमारी संस्कृति और सभ्यता कितने ही परिवर्तनों को स्वीकार करके अपने को परिष्कृत कर ले, लेकिन परिवार संस्था के अस्तित्व पर कोई भी आंच नहीं आई। वह बने और बनकर भले टूटे हों, लेकिन उनके अस्तित्व को नकारा नहीं जा सकता। उसके स्वरूप में परिवर्तन आया है और उसके मूल्यों में परिवर्तन हुआ, लेकिन उसके अस्तित्व पर प्रश्न चिन्ह नहीं लगाया जा सकता। हम चाहे कितनी भी आधुनिक विचारधारा में पल रहे हों, लेकिन अंत में अपने संबंधों को विवाह संस्था से जोड़कर परिवार में परिवर्तित कर में संतुष्टि अनुभव करते हैं। संयुक्त राष्ट्र अमेरिका ने 1994 को अंतर्राष्ट्रीय परिवार वर्ष घोषित किया था। समूचे संसार में लोगों के बीच परिवार की अहमियत बताने के लिए यह हर साल 15 मई को अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस के रूप में मनाया जाता है।
1995 से यह सिलसिला जारी है। परिवार की महत्ता समझाने के लिए विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। इस दिन के लिए प्रतीक चिन्ह को चुना गया है। उसमें हरे रंग के एक गोल घेरे के बीच एक दिल और घर अंकित किया गया है। इससे स्पष्ट है कि किसी भी समाज का केंद्र परिवार ही होता है। परिवार ही हर उम्र के लोगों को सुकून पहुंचाता है। अथर्ववेद में परिवार की कल्पना करते हुए कहा गया है, अनुव्रतः पितुः पुत्रो मात्रा भवन्तु सम्मनः, जायापत्ये मधुरमंती वाचनम वदतु शांतिवाम। अर्थात पिता के प्रति पुत्र निष्ठावान हो, माता के साथ पुत्र एक मन वाला हो, पत्नी पति से मधुर तथा कोमल शब्द बोले। परिवार कुछ लोगों के साथ रहने से नहीं बन जाता, इसमें रिश्तों की एक मजबूत डोरी होती है, सहयोग के अटूट बंधन होते हैं, एक दूसरे की सुरक्षा के वादे और इरादे होते हैं। हमारा यह फर्ज है कि इस रिश्ते की गरिमा को बनाए रखें। हमारी संस्कृति में, परंपरा में परिवार एकता पर हमेशा से बल दिया जाता रहा है। परिवार एक संसाधन की तरह होता है। परिवार की कुछ अहम जिम्मेदारियां भी हैं। इस संसाधन के कई तत्व होते हैं। दूलन दास ने कहा है, दूलन यह परिवार सब नदी नाव संजोग, उतरी परे जहाँ तह चले सबै बटाऊं लोग। जैनेन्द्र ने इस तस्त में कहा है, परिवार मर्यादाओं से बना है, परस्पर कर्तव्य होते हैं, अनुशासन होता है और उस नियत परंपरा में कुछ जनों की इकाई हित के आसपास जुटकर व्यूह में चलती है। उस इकाई के प्रति हर सदस्य अपना आत्मदान करता है। इज्जत खानदान की होती है, हर एक उससे लाभ लेता है और अपना त्याग देता है। अतिरिक्त भारतीय परिवार में परिवार की मर्यादा और आदर्श परंपरागत है। विश्व में किसी अन्य समाज में गृहस्थ जीवन की इतनी पवित्रता, स्थायीपन और पिता पुत्र, भाई भाई और पति पत्नी के इतने अधिक व स्थायी संबंधों का उदाहरण प्राप्त नहीं होता। विभिन्न क्षेत्रों, धर्मों, जातियों में संपत्ति के अधिकार, विवाह और विवाह विच्छेद आदि की प्रथा की दृष्टि से अनेक भेद पाए जाते हैं, किंतु फिर भी संयुक्त परिवार का आदर्श सर्वमान्य है। संयुक्त परिवार में संबंधी पति पत्नी उनकी अविवाहित संतानों के अतिरिक्त अधिक व्यापक होता है। अधिकतर परिवार में तीन पीढ़ियों और कभी-कभी इससे भी अधिक पीढ़ियों के व्यक्ति एक ही घर में अनुशासन में और एक ही रसोई घर से संबंध रखते हुए सम्मिलित संपत्ति का उपभोग करते हैं और एक साथ ही परिवार के धार्मिक कृत्यों तथा संस्कारों में भाग लेते हैं। मुसलमानों और ईसाइयों में संपत्ति के नियम भिन्न हैं, फिर भी संयुक्त परिवार के आदर्श, परंपराएं और प्रतिष्ठा के कारण इनका संपत्ति के अधिकारों का व्यवहारिक पक्ष परिवार के संयुक्त रूप के अनुकूल होता है। संयुक्त परिवार का कारण भारत की कृषि प्रधान अर्थव्यवस्था के अतिरिक्त प्राचीन परंपराओं तथा आदर्श में निहित है। रामायण और महाभारत की गाथाओं द्वारा यह आदर्श जन जन प्रेषित है। अंत में मैं यही कहना चाहूँगी, परिवार से बड़ा कोई धन नहीं, पिता से बड़ा कोई सलाहकार नहीं, माँ की छाँव से बड़ी कोई दुनिया नहीं, भाई से अच्छा कोई भागीदार नहीं, बहन से बड़ा कोई शुभचिंतक नहीं, पत्नी से बड़ा कोई दोस्त नहीं। इसलिए परिवार के बिना जीवन नहीं। आज विश्व परिवार दिवस की आप सभी को पुनः हार्दिक शुभकामनाएं। आशा है कि आप सभी श्रोतागण को यह छोटा सा ब्लॉग पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो दोबारा आगे आने वाली हर नई कहानियों को और ब्लॉग्स को सुनने का आप सभी से आग्रह है। बहुत बहुत धन्यवाद।